Hello super learners, how are you all. हमने शुरू किया था Class 7 स्टैंडर्ड से चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है nutrition in living organism. Lecture number 1 already हम देख चुके हैं, लेक्चर नंबर 2 आज देखने वाले हैं। इसके अलावा चैप्टर 1, 2, 3 ऑलरेडी इस चैनल पे अपलोडेड है, डिस्क्रिप्शन में आपको सभी का लिंक मिल जाएगा। चैनल पे नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पे 7, 8, 9, 10, 11, 12 सभी के वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे साइंस से, और साथ ही साथ आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हो। चलिए तो अभी के कार्यक्रम को स्टार्ट करते हैं। अभी जो हम लोग पढ़ने वाले हैं इस लेक्चर में, that is nutrition in living animal, sorry, ठीक है, एनिमल्स में जो Nutrition होता है वो किस प्रकार से होता है। अभी Nutrition का मतलब क्या होता है ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर, लास्ट लेक्चर में बताया था। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, the concept refers to body need of nutrients, mode of ingesting the food and its use in the body. अर्थात जो हम Nutrition की बात करते हैं इसका मतलब ये होता है कि एक जो ऑर्गेनिज्म है उसको नीड क्या है उसके बॉडी को न्यूट्रिएंट्स की, साथ ही साथ किस तरीके से अपने फूड को वो इंजेस्ट करता है। यहाँ पे जो इंजेस्ट ये शब्द है, इस शब्द का मतलब है कि किस तरीके से अपने फूड को वो लेता है, और एक और बात है कि उसका इस्तेमाल किस तरीके से अपने शरीर में करता है। बालकों यहाँ पे लेट्स रिकॉल करके एक पॉइंट लिखा हुआ है जिसको थोड़ा अच्छे से डिस्कस करते हैं। कह रहा है what are the various nutrients in the food, for what purpose are nutrients used. अगर आपको याद होगा तो दो प्रकार के न्यूट्रिएंट्स के बारे में हमने पढ़ा था लास्ट लेक्चर में, एक मैक्रो और एक होता है माइक्रो। मैक्रो वो जो हमारे ज्यादा क्वांटिटी में चाहिए होता है, माइक्रो वो जो हमें कम क्वांटिटी में चाहिए होता है। और मैक्रो में मैंने आपको बताया था कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, और माइक्रो में मैंने आपको बताया था विटामिन एंड मिनरल्स, ठीक है। Nutrients necessary for various activities of the body are obtained from food. जो भी हमें न्यूट्रिएंट चाहिए, हमने लास्ट पिक्चर में ये भी पढ़ा था, वो हमें कहां से मिलता है, हमें फूड से मिलता है। They are supplied to the various parts of the body through the blood. अब जो आपका ब्लड है वो न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसफॉर्म करता है, ट्रांसपोर्ट करता है एक जगह से दूसरे जगह पे। The food that we consume does not mix with the blood it as it is, it needs to be converted into soluble forms and that can be easily mixed in blood. Nutrition in animals involves various steps from ingestion to egestion. बात को समझना क्या बोला जा रहा है। अभी जैसे मान लो कि ये कोई फूड है, ठीक है, इस फूड को मैंने खा लिया, इस फूड के अंदर कार्बोहाइड्रेट, फैट, मिनरल्स, विटामिन्स वगैरह है, तो क्या वो डायरेक्टली जाके मेरे शरीर में मिल जाएगा क्या खाना? नहीं, उसके अंदर है, तो मेरा जो खाना जो मैंने खाया है वो मेरे शरीर के अंदर जाएगा और वो ब्रेकडाउन होगा। ब्रेकडाउन होने के बाद उसके अंदर से जो भी न्यूट्रिएंट्स होगा वो मेरे ब्लड में एब्जॉर्ब होगा, ब्लड उसको चारों तरफ लेके जाएगा। अब जरा बात को समझने की कोशिश करना यहीं पे कि इजेशन, इंजेशन, इंजेशन मतलब खाने को अंदर लेने की प्रक्रिया और इजेशन मतलब खाने को बाहर निकालने की प्रक्रिया। इनके बीच में बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। जैसे सबसे पहले स्टेप्स इन Nutrition क्या है, ingestion. Food is taken into the body. Food क्या हुआ, बॉडी के अंदर लिया। जैसा अभी अभी मैं एक बिस्किट खा के आया हूं तो एक बिस्किट था, मैंने उसको लिया, इंजेस्ट किया, अब वो डाइजेस्ट होगा। Conversion of food into simple soluble form. अब ये जो खाना है मेरा वो सिंपल सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट होगा, ठीक है। जैसे अगर आप ऐसा कोई भी चीज खाते हो, जैसे मान लो आपने चपाती खाया, ठीक है, तो चपाती आपके बॉडी के अंदर डाइजेस्ट होगा, ठीक है, और आपको मिलेगा कार्बोहाइड्रेट्स। अब ये कार्बोहाइड्रेट्स फर्दर टूटेगा और आपको बॉडी को मिलेगा ग्लूकोज। तो ये सब जो है ना, ये यहाँ पे आ जाता है डाइजेशन में, conversion of food into simple soluble form. Soluble मतलब जो किसी के साथ मिल सके। अब यहाँ पे मिलने से हमारा क्या मतलब है, पानी और खून के साथ बॉडी में मिल सके, ठीक है। Absorption, transfer of soluble food into the blood. अब जो भी तुम्हारा सॉल्युबल फॉर्म है फूड का, ठीक है, न्यूट्रिएंट जो भी है वो ब्लड में ट्रांसपोर्ट हो गया, ठीक है, एब्जॉर्ब हो गया। Assimilation, utilization of absorb food by cells and tissue for energy production and growth and repair. Assimilation में क्या होता है, सही जगह पे असेंबल हो जाता है फूड, ठीक है। जैसे मान लो मेरा इधर का ना हाथ कटा हुआ है, तो उसको यूटिलाइज करने का, रिपेयर करने के लिए या फिर जहां पे भी जरूरत है वहां पे उसको असेंबल कर दिया जाएगा, जो भी एनर्जी, जो भी हमारा जो सॉल्युबल फूड एब्जॉर्ब हुआ है। इजेशन, बचा खुचा जो भी रिमूवल वेस्ट प्रोडक्ट है उसको पट्टी के साथ बाहर, ठीक है, अनडाइजेस्टेड फूड बाहर चला जाएगा। अभी यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें लिखी हुई है, तुम पढ़ लेना, कुछ ज्यादा हार्ड नहीं है। हम यहाँ पे आ जाते हैं। You must have observe that there are different methods of ingestion of food. आपने बिल्कुल देखा होगा कि फूड को इंजेस्ट करने के अलग-अलग मेथड होते हैं इन डिफरेंट एनिमल, जैसे कि सॉलोइंग, सॉलोइंग मतलब निगल जाना, हाँ ठीक है, च्यूइंग जैसे चबा चबा के खाना, ठीक है, सकिंग चूस चूस के खाना, ठीक है, स्क्रैपिंग, कॉनिंग एक्सेट्रा। अब ये वाले शब्द का मतलब क्या है और ये वाले शब्द का मतलब क्या है, ये आपको ढूंढना है, ये आपका होमवर्क, और नीचे आप कमेंट में बताओगे, मैं जानबूझ करके इसका मतलब आपको नहीं बता रहा हूं। चल झूठे सर आपको नहीं आता, ऐसा नहीं है, मैं जानबूझ के नहीं बता रहा हूं। चलो आगे बढ़ते हैं। Types of nutrition in animals. Animals में किस किस प्रकार का Nutrition होता है, देखो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ए करके पढ़ेंगे होलोजोइक Nutrition, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे कि हमें फर्दर कुछ चीजें और पढ़नी है, एक दो तीन चार और एक और होगा नीचे, ठीक है, बी उसके बाद आ जाएगा दूसरा होलोजोइक एक बार हो गया, उसके बाद दूसरा है सेप्रोजोइक Nutrition और तीसरा है पैरासाइटिक Nutrition, ठीक है। तो कुल मिला के Nutrition हम लोग तीन प्रकार के पढ़ने वाले हैं, होलोजोइक, सेप्रोजोइक और दूसरा है पैरासाइटिक। अब होलोजोइक के अंदर अगले पांच चीजें हैं, एक दो तीन चार पांच, तो तीन है जिसमें पहले के अंदर पांच है। बात समझ में आया? अभी चलो आ जाते हैं होलोजोइक पे। होलोजोइक Nutrition मतलब क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म क्या करता है, खाना को लेता है, ठीक है, बचा खुचा सब अब्जॉर्ब करता है और जो भी बच खुच गया उसको छोड़ देता है। सिंपल। देखो अब यहाँ पे पढ़ते हैं, ठीक है। How does ingestion occurs in unicellular animals like amoeba. अभी टेंथ स्टैंडर्ड का एक बच्चा है जिसने मुझसे परसों या फिर अभी इसी वीक के अंदर जो मेरा लास्ट क्लास हुआ था, ठीक है, उसमें उसने मुझसे पूछा था कि अमीबा अपना खाना कैसे खाता है, क्योंकि अमीबा यूनिसेलुलर है। टेंथ स्टैंडर्ड का एक बच्चा, और ये पढ़ कब रहा है, वो सेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ रहा है। मतलब आप जब टेंथ में जाओगे तो आपके सवाल आ सकता है, तो अभी सुन लेना ध्यान से, ठीक है। तो देखो क्या बोला जा रहा है, अमीबा क्या होता है, एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है। साइड में आपको मेरे ऊपर फोटो दिख रहा होगा। यूनिसेलुलर मतलब जो एक ही सेल से बना होगा।
तो amoeba does not have organs like hands and mouth. Amoeba के पास हाथ और मुंह जैसे ऑर्गन नहीं होता। It is a unicellular animal, जो एक सेल से बना हुआ है। It can take in food through the any part of the surface of its unicellular body. इसका अर्थ क्या है कि ये जो अपना अमीबा है ये अपने बॉडी के किसी भी पार्ट से खाने को अंदर ले सकता है। तो मैं फोटो देख के तो समझ आ ही रहा होगा। It surround the food particle from all side and take it into the cell. अभी देखो जैसे यहाँ पे अमीबा को दिखा एक फूड, ठीक है, तो उस फूड पार्टिकल को ऐसे चारों तरफ से उसने सराउंड कर दिया, ठीक है, उसको ऐसे घेर लेगा, फूड पार्टिकल को अपने शरीर के अंदर ले लेगा, ठीक है। After that it digest it digests the food with the help of different enzyme. अब एक ही सेल से बना हुआ है, लेकिन उस सेल से जो भी एंजाइम्स निकलेंगे, ठीक है, हार्मोन्स निकलेंगे, उसकी मदद से उस फूड को डाइजेस्ट कर लेता है, और जो भी अनडाइजेस्टेड फूड लेफ्ट बिहाइंड होगा अमीबा उसको छोड़ देगा और आगे बढ़ जाएगा अपने सीडोपोडिया की मदद से। तो ये जो पार्ट दिख रहा है ना, ये जिसको मैं अभी हाईलाइट कर रहा हूँ, दिख रहा है, ये जो हाईलाइटेड पार्ट है इसको सीडोपोडिया कहते हैं। सीडोपोडिया मतलब, सीडो मतलब होता है फॉल्स और पोडिया मतलब होता है लेग्स, तो फॉल्स लेग, नकली पांव, ठीक है, इसके मदद से अमीबा मूव करता है। तो in unicellular animals like amoeba, euglena, paramecium, ये सब क्या है बच्चों, ये सारे के सारे हमारे प्रोटोजोआज हैं, ठीक है। अब वो क्या होता है आगे जब वर्ड आएगा तो आप समझ जाओगे, ठीक है। तो amoeba, euglena, paramecium etcetera, all the steps of the nutrition occur with their help of unicellular body. तो ये सब एक सेल से ही बना हुआ है, तो इस तरीके से होलोजोइक मोड ऑफ Nutrition का ये लोग यूज करते हैं अपने Nutrition को लेने के लिए। अब देखो, insects have mouth parts for ingestion. अब कुछ इंसेक्ट्स होते हैं जिनके पास माउथ होता है, ठीक है। For example insect like cockroach, cockroach होता है आपका, या फिर ग्रास होपर, इनके पास एक निबल होता है या जॉ लाइक माउथ पार्ट होता है। बटरफ्लाई के पास सक करने के लिए होता है, सकर्स होता है, ठीक है। ट्यूब लाइक प्रोबायोसिस होता है, ठीक है। मॉस्किटो और जो बेड बग्स होते हैं वो नीडल लाइक माउथ का इस्तेमाल करते हैं, मच्छर है, नीडल लाइक माउथ होता है उसका, ठीक है। और वो अपने शिकार के अंदर खचक करके मारते हैं और अपना खाना निकाल लेते हैं, ठीक है, और अपना ब्लड सक कर लेते हैं या फिर जो भी अदर फ्लूइड सक करना होगा कर लेंगे। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या बोला जाए, अमीबा के पास डेडिकेटेड पार्ट नहीं है, लेकिन और बाकी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके पास इंजेस्ट करने के लिए खाना डेडिकेटेड पार्ट होता है। अब देखो यहाँ पे आगे क्या हो जाए, how will you classify the following animals according to the food type. अब ये कैसा मुंह से खाता है, ये कैसा चोंच से खाता है, ये कैसा जीभ से खाता है, ठीक है, ये इंसान हाथ से खाता है, मुंह में लेता है फिर, ठीक है, मतलब हाथ से खाने को मुंह में लेता है। उसके बाद यहाँ पे देखो ये हमारा क्या है, ये हमारा डियर है, डियर क्या करता है, घास खाता है, ग्रेज करता है। और उसके बाद ये क्या है, हमारा शेर है, शेर भी चबा चबा के दांत से चीड़ फाड़ के खाता है। ये वल्चर है, वल्चर क्या करता है, अपना नाखून से चीड़ फाड़ करता है, फिर मुंह से खा देता है, ठीक। तो अब देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, according to the type of food, किस प्रकार का खाना है, एनिमल्स कैन बी क्लासिफाइड।
ठीक है, किस प्रकार का खाना खा रहा है एनिमल, समझ में आ रहा है। जैसे हार्बीवोर्स, हार्बीवोर्स मतलब वो जानवर जो घास खाते हैं, ठीक है। Herbivores use plant directly as their food. Example के लिए ग्रेजिंग एनिमल, जो भी घास चरते हैं, ग्रेनिवोरस या फिर सीड ईटर्स, ठीक है, फ्रूगिवोरस जिसको हम लोग फ्रूट ईटर्स कह सकते हैं, गॉट इट। इसके बाद है कार्निवोरस। कार्निवोरस वो एनिमल्स होता है जो डिपेंड करता है दूसरे एनिमल्स पे अपने फूड के लिए, दूसरे पे डिपेंड करता है, ठीक है, दूसरे एनिमल पे डिपेंड करता है, पेड़ पौधों पे नहीं, नॉन वेजिटेरियन नहीं है, ठीक है। Carnivorous are indirectly dependent on the plant for food. क्या बोल रहा है, कुछ भी बोल रहा है। अच्छा, कार्नि मतलब कार्निवोरस इनडायरेक्टली डिपेंडेंट है, मतलब ये किसको खा रहे हैं, हर्बीवोरस को खा रहे हैं। जैसे देखो एक शेर, शेर किसको खाएगा, बकरी को खाएगा, बकरी किसको खा रहा है, घास को खा रहा है, तो इनडायरेक्टली घास खाने वाले प्राणी पे ही डिपेंडेंट है, ठीक है, ऐसा बोला जा रहा है। एग्जाम्पल के लिए animals that feed on herbivorous predators, animals that feed on insects are insectivorous, ठीक है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल बोला है जो हार्बीवोरस को खाते हैं उसको प्रेडिक्टर्स कहा जाता है, जैसे कि शेर एक प्रेडिक्टर है, टाइगर एक प्रेडिक्टर है, ठीक है। और जो इंसेक्ट्स को खाते हैं, अब ये भी तो दूसरे एनिमल को ही खा रहे हैं ना, कार्निवोर है, उनको एक अलग से एक प्यारा सा नाम दिया गया है insectivorous. Insectivorous type of plant भी आपने पढ़ा था पहले, ठीक है। अब जो दोनों खाते हैं, अंडा भी खाते हैं, मछली भी खाते हैं, चावल भी खाते हैं, दाल भी खाते हैं, उनको बोला जाता है ओमनीवोरस, ठीक है, जो नॉन वेजिटेरियन और वेजिटेरियन मिक्स है। तो animals that obtain their food from both the plants and animals are called as omnivorous. तो प्लांट और एनिमल जो मिल जाए वो खाएंगे, उसको हम लोग ओमनीवोरस बोलते हैं। एग्जाम्पल के लिए मंकी है, चिंपैंजी है, ह्यूमन है, ठीक है। Some of the organisms around us perform the function of cleaning and conserving the environment. कुछ ऐसे एनिमल्स भी होते हैं हमारे आसपास जो आसपास के माहौल को, एनवायरनमेंट को साफ करके रखते हैं by the very fact of feeding themselves. और ये साफ कैसे करते हैं, अपना खाना खाते रहते हैं, इनको पता भी नहीं कि ये साफ कर रहा है, अपना खाना खाते रहते हैं और चीजें साफ हो जाती है। जैसे कि they are called as scavengers या फिर डीकम्पोजर्स। अब स्कैवेंजर और डीकम्पोजर अच्छे से समझते क्या होता है। स्कैवेंजर वो चीजें होती है जो अपना फूड ऑब्टेन करता है डेड बॉडी ऑफ एनिमल्स से, जैसे कि वल्चर, मतलब ये मरे हुए मुर्दा को खाते हैं, ठीक है। तो इनडायरेक्टली ये सफाई भी कर रहे हैं, अपना खाना भी खा रहे हैं, ठीक है। क्रो मतलब क्या होता है, कौवा या फिर हाइना एक्सेट्रा। अब डिकम्पोजर्स क्या होता है, ये कुछ ऐसे माइक्रोब्स होते हैं जो ऑब्टेन करते हैं अपना फूड डिकम्पोज करके dead body of organisms and other material. तो जैसा अगर कोई भी मटेरियल है उसको डिकम्पोज कर देगा, मतलब उसको तोड़ देगा, उसको सिंपल सिंपल तरीके से तोड़ देगा, उसको मिट्टी बना देगा धीरे धीरे, ठीक है। तो उसको हम डिकम्पोजर्स बोलते हैं और उसी टाइम में वो अपने न्यूट्रिशन सक करते रहते हैं उसमें से। अभी अगला जो मोड ऑफ हमारा न्यूट्रिशन है, हमने पांच प्रकार पढ़ा होलोजोइक के अंदर के पांच, बेस्ड ऑन की क्या खा रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे अगर तुमने देखा होगा तो सभी लोगों का वही सिस्टम है कि कुछ खाते हैं, पचाते हैं और वेस्ट मटेरियल छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अभी अगला है हमारा सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन। सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन में क्या होता है, कुछ ऐसे इंसेक्ट्स हैं, यूनिसेलुलर एनिमल्स हैं या फिर कुछ और, जो ऑब्टेन करते हैं अपना न्यूट्रिशन अब्जॉर्ब करके liquid organic material from the dead body of other animals और फ्रॉम द एनवायरमेंट. तो एनवायरमेंट से या फिर कोई एनिमल है जो डेड है उसके अंदर से ऑर्गेनिक लिक्विड मटेरियल को निकाल करके ये अपना फूड बनाते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन, ठीक है।
This is saprozoic nutrition. Example है हाउस फ्लाई, ठीक है, एंट और स्पाइडर, आपको पता ही है सारे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, पैरासाइटिक Nutrition. पैरासाइट मतलब क्या होता है, अब देखो समझो, मैं तुम्हारा खून पी रहा हूँ, तुम्हारे ऊपर ही रह रहा हूँ और तुम्हारा ही खून पी रहा हूँ, या फिर तुम्हारे ही शरीर में हूँ और तुम्हारा ही नुकसान कर रहा हूँ, तो मैं पैरासाइट हूँ, ठीक है। तो देखो ये पैरासाइटिक Nutrition में क्या है कि क्या कभी आपने ऐसा कोई छोटा एनिमल देखा है किसी दूसरे एनिमल के बॉडी पे, जैसे कि कुत्ता या बफेलो के बॉडी पे कोई दूसरा छोटा एनिमल देखा है जो क्या कर रहा है, दूसरे उसके ऊपर के छोटे एनिमल्स पे डिपेंडेंट है। थोड़ा कंफ्यूजन होगा, मतलब मान लो कि अभी समझेगा तुमको, ठीक है। From where do this animal little animals obtain their food. अब ये लाइन एक बार अच्छे समझते हैं, कंफ्यूजन क्लियर करते हैं। Have you ever seen animals on the bodies of animals like dogs and buffaloes? Dog और बफेलो के बॉडी पे क्या कभी तुमने कोई एनिमल देखा है? Which are those small animal? पूछ रहा है कि वो कौन से छोटे एनिमल्स होते हैं, और अब पूछा जा रहा है कि वो एनिमल्स अपना फूड कहाँ से पाते हैं। देखो, from where do worms in the intestine obtain their food. हमारे इंटेस्टाइन के अंदर एस्कैरीज ऐसे अलग-अलग प्रकार के वॉर्म्स हो सकते हैं, वो अपना फूड कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? Some animals depend upon the animals for the, upon other animals for their food. कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो दूसरे एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं फूड के लिए। भैया उसको तो कार्निवोरस बोलते हैं ना, उसको तो ओमनीवोरस बोलते हैं ना, पहले सुन पूरा, ठीक है। This are, they can obtain the food only from animals on whom they are dependent. This is called as parasitic nutrition. मतलब ये और कहीं से फूड ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। कार्निवोरस कहीं से भी खा सकता है, ओमनीवोरस कहीं से भी खा सकता है, लेकिन ये वो एनिमल्स हैं जो जिसके ऊपर है उसी पे अपने फूड के लिए डिपेंड कर सकते हैं, किसी और के ऊपर जाएंगे तभी उस पर डिपेंड कर सकते हैं। मतलब मेरे ऊपर है और तुम्हारा खून पियेंगे ऐसा नहीं है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पैरासाइटिक Nutrition कहते हैं। Some animals live on the body surface of the other animals and obtain their food by sucking their blood. This is called as ectopar-, uh, ectoparasitic nutrition and such animals are called as ectoparasite. Example के लिए bed bug, tick, etc. अब देखो कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जैसे कुत्तों के ऊपर एक छोटा छोटा सा कीड़ा जैसा रहता है, ठीक है, या फिर तुम मान लो बाल के अंदर जुएं हो जाती है, ठीक है, वो तुम्हारे बाल के अंदर से खून पीती है ऐसे, ठीक है, वो तुम्हारे Nutrition ले रही है, तो उसको हम लोग बोलेंगे इक्टोपैरासाइट, तुम्हारे बॉडी के बाहर है। लेकिन ऐसा ही अगर कोई दूसरा, ठीक है, ऐसा ही लाइस मतलब क्या होता है, आई थिंक सो टिक या फिर लाइस मतलब तो वही होता है, जुएं होती है, ठीक है। एनिमल्स लाइक टेपवर्म और round worms live inside the body of other animals and obtain their food. अब कुछ ऐसे भी एनिमल्स हैं जो तुम्हारे बॉडी के अंदर ही रहेंगे, ठीक है। This is called as endoparasitic nutrition, इसको कहा जाता है एंडोपैरासाइटिक Nutrition. और जो ये एनिमल्स होता है इनको कहा जाता है एंडोपैरासाइट्स, मतलब ये तुम्हारे बॉडी के अंदर है और पैरासाइट का काम कर रहे हैं, तुम्हारे बॉडी पे ही डिपेंडेंट है अपने फूड के लिए। अब ये कई बार नुकसानदायक होते हैं, तुम्हारे बॉडी के लिए नुकसान करेंगे, ठीक है। तो इसके अलावा तो कुछ है नहीं इस चैप्टर में, अलग-अलग मोड ऑफ Nutrition के बारे में आपने पढ़ा है। अ, Class 7 के 4 चैप्टर ऑलरेडी अपलोड हो गए। अगर हम बात करें कि Class 7 में टोटल कितने चैप्टर हैं, तो अगर हम ये वाला देखते हैं तो हमने कौन से कौन से चैप्टर कवर कर लिए।
एक बार थोड़ा बात कर लिया जाए इस चीज के बारे में। तो हमने पहला चैप्टर अच्छे से कवर कर लिया, एकदम डिटेल में कवर किया। दूसरा चैप्टर हमने बहुत अच्छे से कवर कर लिया है, ठीक है। हमने तीसरा चैप्टर भी अभी कवर कर लिया इससे पहले, और अब हम चौथा कर चुके हैं। अगर देखो, हम ना जरूरी नहीं कि हम सीक्वेंस में ही जाएंगे। अगर किसी बच्चे का मुझे कमेंट आता है, ठीक है, कि भैया एक काम करो पहले हमें हीट सिखा दो, तो मैं तुम्हें पहले हीट सिखा दूंगा, एज पर द नीड में जाऊंगा। अब मुझे नीड का कैसे पता चलेगा, तो ये जब तुम कमेंट में बताओगे तब पता चलेगा। तो चार चैप्टर तो मैंने बीस में से ऑलरेडी निपटा दिए, मतलब सोलह और चैप्टर बाकी है। और एक बार मेरा ये सेवेंथ स्टैंडर्ड का पूरा वीडियो डाल करके हो जाता है, उसके बाद मैं एट्थ स्टैंडर्ड के वीडियोस डालना शुरू कर दूंगा। नाइन्थ का चैनल पे ऑलरेडी पूरा वीडियो है, टेंथ का पूरा वीडियो ऑलरेडी है, बहुत अच्छा कंटेंट डाला हुआ है। तो हमारे चैनल पे seventh standard, eighth standard, ninth standard और टेंथ स्टैंडर्ड का अच्छा कंटेंट होगा। और मेरा ना, जब मैंने यूट्यूब पे काम करना स्टार्ट किया था तब मेरे मन में एक गोल था कि सिक्स स्टैंडर्ड से लेके टेंथ स्टैंडर्ड तक का अपने चैनल पे सारा कंटेंट होना चाहिए अच्छे से, ठीक है। तो अभी सिक्स्थ का तो मैं नहीं डाल रहा हूँ, क्योंकि सिक्स्थ का बच्चा मेरे को लगता है क्या ही ऑनलाइन आके पढ़े, उसे पढ़ते होंगे लेकिन नहीं डाल रहा हूँ। लेकिन सेवन्थ का मैं पूरा डाल रहा हूँ। एक बार हमारा यहाँ एट, सेवन्थ और एट्थ का साइंस का हो जाए, उसके बाद जो मेरा गोल है मैं वो भी आपको बता देता हूँ कि मैं प्लान कर रहा हूँ कि मैं ना उसके बाद सेवेंथ स्टैंडर्ड से लेकर के आगे तक का आपको मैथ्स के वीडियोस भी क्वालिटी डाल दूंगा, ठीक है। डाला तो बहुत लोगों ने, लेकिन क्या क्वालिटी डाला वही जानते हैं, ठीक है। तो मैं अपने एंड से जो बेस्ट पॉसिबल होगा वो करने की कोशिश करूंगा, हर एक चीज एक्सप्लेन करके। तो प्लीज इन वीडियोस को शेयर करो, क्योंकि आपके भी काम आएगा। जब आप एट्थ स्टैंडर्ड में चले जाओगे, नाइन्थ स्टैंडर्ड में चले जाओगे, तो वहां पे आपके लिए कंटेंट है ही, और आपके जो जूनियर्स है अगर वीडियोस अच्छा परफॉर्म करेंगे तो उनके भी काम आएगा। So thank you so much, एक दूसरे की हेल्प करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों एवं बहनों, इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ना, एक्सरसाइज सॉल्व करना, और अगर आपसे पॉसिबल होगा तो कुछ सवाल के जवाब आप नीचे कमेंट्स में भी लिख सकते हो। इसके अलावा आपको कोई डाउट हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हो। Happy learning.